हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टो टॉबर बेंस, आज अगेम आफ हॉप सकॉच का कॉश्चन अंसर्स को हम लोग कम्प्लीट करने वाले हैं, इस चैप्टर का एक्स्प्रेशन अल्रेडी हो चुका है, जिसका लिंक ऊपर आपको आए बटन पर मिल रहा होगा, आप डिस्क्रि टीकु बाहर इसलिए नहीं जाती है क्युद्टि वो अन्वेल होती है, तो ये ट्रू है, टीकु वो लोग काफी टाइम बाद मिल रहे होते हैं, तो ये भी ट्रू है, मीरी ने टिंकू के अंट को help किया था घर पहुँचने में उनके रास्ता दिखाने में तो ये भी true है मीरी एड वाइप दे चॉक मार्क्स अफ दे हॉप स्कॉच कोट बिफोर लिविंग मीरी ने हॉप स्कॉच जो उसने गेम खेला था हॉप स्कॉच का तो उसका जो कोट बनाया था उसको वो डिलीट कर दी थी उसको वो मार्क्स को जो निसान थे उसको मिटा करके गई थी जाने से पहले थी ये तो false है ठीक है ये भी true है क्योंकि इस story में हम लोग देखे हैं कि जब भी उसके father आते थे horse पे चड़के तो horse का जो hooves का horse का जो पैरो का जो आवाज था वो सिर्फ मीरी और shadow को ही सुनाई देता था है ना तो यही तो बात है इस chapter में कि इस chapter में कुछ तो है कुछ समझ में आया आपको क्या है इस chapter में explanation जरूर देखिए इस chapter का बहुत ही अच्छा है और interesting भी है बहुत सारे questions आ रहे हैं दिमाज में कि आखिर क्या हुआ होगा end में तो वो आपको बताना है comment करके कि इस story से आपको क्या समझ में आ रहा है end में आपको क्या लग रहा है क्या हुआ होगा क्या सच में उसने सपना देखा था टिंकू ने क्या सच में टिंकू ने सपना देखा था या फिर मीरी कोई भूत है क्या लगता है आपको story के end में भी मैंने question पूछा है आप जवाब दे सकते हैं उसका comment section में तो चलिए हम लोग इसका question answer start करते हैं चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजे वीडियो को एक like दीजे और अपने दोस्तों के साथ share जरूर कीजेगा I will clean it before my parents return मैं clean कर दूंगी ये सब कुछ जब तक कि मेरे parents return आएंगे who said this to whom ये किस ने कहा किस से कहा what did it refer to यहाँ पर it क्या है वो क्या clean करने की बातें कर रही है how did the listener know where the speaker's parents were और जो listener जो सुनने वाला वहाँ पर है सुनने वाला कौन है यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर बोलने वाला कौन है और सुनने वाला कौन है पहले हम लोग यह बात कर लेते हैं सबसे पहले है टिंकु जो है पापा है जो पेरेंट से वो कहीं बाहर गहे हैं तो आप समझ में आ गया होगा और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वीडियो को प्ले करके सुनिये वाइस को सुनिये मैं हिंदी में भी बताता हूं इसलिए मैं बोलता हूं आप जरूर सुन करके लिखिए ऐसे भी होगा कोशन के आंसर को क्योंकि कोशन को अगर थोड़ा सा घुमा दिया जाएगा एक्जामिनेशन में तो आप लिख नहीं पाएंगे आप समझे हुए रहेंगे तो आप लिख पाएंगे अपने अपने वर्ड्स को यूज करके तिंकु सेट इस टू मीरी तिंकु ने यह लाइन जो है यह मीरी को कहा कि मेरे पेरेंट्स जब तक आएंगे तब तक मैं सब क्लीन कर दूँगी और इट क्या रेफर कर रहा इट रेफर्स टू तब मड़ी मार्क्स ऑफ मीरी जूज और शैडो जूज पाउज मीरी के जूते में कीचर लगे हुए थे आप इस टोरी पढ़े हो तो आपको पता होगा सैडो के जो पंजे है सैडो किसका नाम था डॉग का नाम था उसके पंजे में जो कीचर लगे हुए थे वो टिंकु के घर में फर्स पे जहां था दाग हो गया था मार्क्स हो गया था तो इसी marks को refer किया गया it कहके, it refers to the muddy marks of Miri's shoes and shadows paws all over the place, पूरे place पे, उसके बाद the listener heard about speaker's parents visit to Nany Dal from someone while walking downhill. तो listener जो है, यहाँ listener कौन है, यहाँ listener मीरी है, listener जो है वो heard, सुनती है, उसको कहीं सुनने को मिला है, कि speakers के जो parents है, मतलब टिंकु के जो parents है, वो Nany Dal गए हुए है, वो कब सुनी? वाइल वाकिंग downhill, पहार से नीचे उतरने के समय में, जब मीरी पहार से उतर रही थी, पैदल चलके, तब उसको किसी के मुह से सुनाई दिया, किसी को बोलते हुए, वो सुनी कि टिंकु के मम्मी पापा, Nany Dal गए हुए है, question number two, he is afraid I may get lost, वो डरते हैं कि मैं कहीं खो न जाओ, who did he refer to, यहाँ पे ही किसको बोला गया है, what do we know about him, हम लोग उसके बारे में क्या जानते हैं, what role did he play in the story, वो इसको क्या रोल है, he refers to Miri's father, यहाँ पे ही किसको बोला गया है, Miri के father को, क्योंकि वही डरते हैं, Miri के खो जान जाने तो समझ में नहीं आएगा, Miri's father used to worry, when Miri did not get home, in the evening, Miri के father बहुत घबरा जाते हैं, जब Miri शाम को घर नहीं आती है, शाम को, he is afraid, Miri may get lost, वो डरते हैं कि कहीं Miri खो न जाए, according to Tinkoo, no one knew him, तो इस story में हम लोग क्या देखें, क्या जाने, उनके father के बारे में, how do we know about him, तो इस तरह से Miri ने तो बताया था, कि Miri के father जो है, वो काफी tense और घबरा जाते हैं, जब वो घर नहीं आती है, साथे को को यह पता चला, Miri के father के बारे में, question number three, paro will you please close the door, why did the speaker say this, speaker ने यहाँ पे कहा, कि paro क्या तुम दर्वाजा बंद कर दोगी, अच्छा, speaker कौन है फिर, सोचो, speaker यहाँ पे टिंकू है, टिंकू ने, टिंकू ने, पारो को कहा था, क्या तुम दर्वाजा बंद कर दोगी, और कब कहा था, याद करो, वो कहा था, वो कही थी, जब मीरी और shadow चले जाते हैं वापस, वहाँ से hopscotch का game खेलने के बाद, तब उसने paro को बोला कि क्या तुम दर्वाजा बंद कर दोग टिंकू आच्ट पारो टू क्लोज दडोर एंड ब्रिंग दम मॉप तु वाइब दमडी मार्क्स आफ्टर मीरी लेफ्ट, टिंकू ने, यहाँ पे टिंकू स्पीकर है, टिंकू ने पारो को कहा कि पारो तुम दर्वाजा बंद कर दो, और पोछा मारने वाला जो मॉप होत पारो टोल्ड देट, शी हैड लॉग दडोर इन दे मॉर्णिंग, राइट आफ्टर, अंकल एंटी लेफ्ट, पारो ने जवाब दिया, जिसको सुन करके, टिंकू काफी शॉक्ड हो गई, पारो ने कहा कि मैंने तो दर्वाजा लॉग कर दिया था जब अंकल और अंटी ग कहा, जिसके बारे में तुम बात कर रही हो, जिसके बारे में तुम बोल रही हो कि साफ कर दो, आखिर वो दाख धब्ब है ही कहा, यहीं पर तो सब कुछ स्टार्ट होता है, कि आखिर धब्ब है कहा, टिंकू को लग रहा है कि वहाँ धब्बा है, उसको दिखा धब्बा, और पारो बोल रहें कि धब्बा है ही नहीं, मैंने तो दर्वाजा भी नहीं खोला, दर्वाजा तो बंद सुबस है, आखिर मीरी और शैड़ो अंदर आये कैसे, यही तो है पॉइंट इस चैप्टर का, यह थर्ड पार्ट का अंसर है, यह तो काफी अटपटा बात है, श्ट्रेंज बात है कि टिंकु मीरी और शैड़ो से मिलते हैं अपने घर पे, लेकिन दर्वाजा तो सुबह से बंद है, पारो के द्वारा, दर्वाजा सुबह भी बंद कर दिया गया था पारो के द्वारा, लेकिन वो लोग अंदर कैसे आये, है ना, तुम जरूर सो गय होगे, और फिर सपने देखे होगे, यह किस ने कहा, किस से कहा यह पारो ने कहा, तिंकु से, जब उसको कोई दाग धबा नहीं मिला, जब टिंकू ने कहा कि इसको मॉप कर दो, क्लीन कर दो, दाग धबे है यहाँ पे, कीचड़के दाग धबे है, तो पारो ने कहा कि नहीं, मैंने दर्वाजा तो सुभई बंद कर रखा था, शायद तुम सो करके उठे हो, तुम सो गए होगे, तुम सपने देख रहे होगे, इ तिंकू, यहाँ पे लिशनर कौन है, तिंकू, तिंकू क्यों अपसेट हो जाती है, पारो सेट दिश्ट टू टिंकू, बिकॉज शी हैड लॉक्ट दोर इन दे मॉर्निंग, राइट अफ्टर अंकल अंटी लेफ्ट, पारो ने ऐसा इसलिए कहा तिंकू से, क्योंकि पारो और वहाँ पे कोई किचड के दाग नहीं थे, जिसके बारे में टिंकू बात कर रही थी, यहाँ पे लिसनर कौन है, तिंकू, इसलिए मैंने ब्रैकेट में लिख दिया है, ताकि आपको समझ में राए है और याद रहे है, तिंकू, वह अपसेट क्यों थी, उसको यह विश्वास नहीं हो रहा था, कि वह सपने देख रही थी, कुड नॉट बिलीब डाट शी वश ड्रीमिंग, एस सी मेट मीरी और शैडो इन हर हाउस, कि वह मीरी और शैडो से अपने घर पे ही मिली है, तो वह क्या सपने में मिली है, इस चीज़ को वह विश्वास नहीं कर पा रही थी, क्यों, क्योंकि सामने पारो थी, पारो ने बताया कि तुम जरूर सो रहे होगे, तुम जरूर सपने देख रही होगी, तो टिंकु यही सोचने लगे कि क्या मैं सपने में देखी, कि मीरी और शैड़ो जो है, वो मेरे घर पर आये हुए, और मेरे साथ हॉप स्कॉच का गेम भी केल रहा है, उसको विश्वास नहीं हो रहा है, और मीरी गेव हर अ हैंकरचीफ, बट शी कुड नाट फाइंड इट, और मीरी ने एक हैंकरचीफ भी दिया था उसको, लेकिन अब वो उसको ढूंड नहीं पा रही है, गायब हो गया है, क्वेशन नमबर फाइव, गिव एक्जांपल फ्रम दे टेक्स्ट, तो शो हाव मीरी सीम्स, मीरी कैसे लगती है, मीरी कैसे लगती है, स्ट्रेंज और मिस्टेरियस, इसको बताना है, स्टोरी के कंटेक्स्ट में, तो ओल्ड फैशन कैसे लगती है, मीरी सीम्स टो बी ओल्ड फैशन, बिकाज आफ ओवर कोट, एंड डेंटी लेस एज़िड हैंकरचीफ, उसके पास जो ओवर कोट था, वो काफी पुराने फैशन का था, जिसके वज़े से ऐसा लगता है, कि मीरी जो है, वो ओल्ड फैशन की लड़की थी, और साथी साथ, उसके पास, एक बहुती सुन्दर, किनारों में लेस लगा हुआ एक हैंकरचीफ था, जो जैनरली ट्रेडिशनल लोग या फिर पुराने लोग यूज़ करते हैं, है ना, इस्पेशली ओल्ड फैशन दिखाने के लिए तो ये ओवर कोट ही काफी है, लेकिन मैंने फिर भी ये हैंकरचीफ को भी यूज़ किया है यहाँ पे इस आंसर को बनाने में, और नमबर बी, नमबर बी में पुझा गया है कि वो इस्ट्रेंज और मिस्टेरियस कैसे है, मने इस्ट्रेंज का मतलब क्या होता है, अनफैमिलियर, मीरी जो है अपने फादर का नाम बताना नहीं चाहती थी, छुपाना चाहती थी, खास करके उसके फ्रेंड ने पूछा, टिंकु ने भी पूछा उसके फादर का नाम तो भी वो नहीं बताई, ये बात काफी इस्ट्रेंज है, और मिस्टेरियस भी है, इस्ट्रेंज है, मिस्टेरियस है मतलब, विचित्र भी है और मिस्टेरियस भी है, मतलब रहस्माई भी यह वो क्यों नहीं बताना चाहती थी Miri and Shadow could only hear the sound of hooves of the father's horse Miri and Shadow को ही father का जो घोड़ा था उसका पैरों के आवाज सुनाई देते थे यह काफी mysterious है This was also strange and mysterious यह भी बहुत उटपटांग बात है अटपटा बात है, विचित्र बात है और mysterious भी है, मतलब रहस्माई बात है कि Miri and Shadow को ही घोड़े का आवाज सुनाई देता था घोड़े के पैरों के आवाज घोड़े के चलने के पैरों के आवाज सिर्फ Miri and Shadow को सुनाई दिया तिंकू को तो सुनाई दिया नहीं पारों को तो सुनाई दिया नहीं